छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव की मतगणना से पहले आए एग्जिट पोल कांग्रेस को खुशखबरी दे रहे हैं। एग्जिट पोल बता रहे हैं कि इस बार फिर से बन सकती है कांग्रेस की सरकार। अब अगर कांग्रेस की सरकार बन भी गई तब भी कांग्रेस को टेंशन रहेगी। इसकी वजह है सीएम पद। उप मुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव ने कहा है कि कांग्रेस सत्ता में बरकरार रहेगी। सीएम के चेहरे को लेकर मीडिया से पूछे गए प्रश्न को लेकर उन्होंने कहा कि पांच साल का उनका अनुभव कड़ा रहा है। मुख्यमंत्री पद के लिए पार्टी आलाकमान की पसंद सभी को स्वीकार्य होगी। टीएस सिंहदेव ने और क्या कुछ कहा आपको सुनाते हैं।
कम से कम मुस्कुराने का मौका तो मिला। तीन तारीख को अंतिम निर्णय होंगे, लेकिन तब तक राहत है कि कम से कम गवर्नमेंट में तो आ रहे हैं। अभी भी मुझे लगता है कि साठ के आसपास होना चाहिए, प्लस माइनस सिक्सटी होना चाहिए, और वो होगा तो संतोष होगा, उससे कम होगा तो ज़रूर निराशा होगी, लेकिन काम करने का मौका अगर मतदाता देते हैं तो ये हम सब के लिए बड़े सौभाग्य की बात होगी।
जिस तरीके से एज they रहे हैं आपको एग्जिट पोल ज़रूर मुख्यमंत्री के चेहरे के ऊपर भी उठेगी। आ, क्या डिसाइड होगा सर, फाइनल डिसीजन क्या रहेगा, किसके आ, किसके नाम पे ये सेहरा सजेगा सर?
ये पिछले पाँच साल जो हम लोग का ढाई ढाई साल वाली बात को लेके अनुभव रहा, ये अच्छा नहीं रहा। और हम लोग सब बैठ के, शैलजा जी आई थी, हमारी प्रभारी हैं, उनके साथ सब हम लोग बैठे थे, भूपेश भाई थे, दीपक बैज जी जो पीसीसी प्रेसिडेंट है वो थे, स्पीकर साहब चरणदास महंत जी वो थे, कोर कमेटी ताम्रध्वज साहू जी थे, शिव डहरिया जी थे, मैं भी था, और हम सब ने बिल्कुल एक राय से निर्णय लिया कि हाई कमांड जो तय करे वो फाइनल। ये स्पेकुलेशन में और ये सब बीच में चक्कर में नहीं पड़ना है, इससे संबंधों पे भी दबाव बनता है, लोगों को भी जवाब देते नहीं बनता, बार-बार मीडिया में भी बात आती है और सवाल सवाल सवाल, ढाई साल कब होगा, क्या होगा, कब होगा, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कब शपथ हो रहा है, तो वो अच्छा वातावरण नहीं बनता। तो हम लोगों ने आपस में ये बिल्कुल एक लाइन तय किया है कि हाई कमांड पे छोड़ना है।
तो इस बार के फॉर्मूले में 2.5 2 नहीं होना चाहिए,
जी, कभी नहीं होना चाहिए। जो हाई हाई कमांड तय कर दे, एक दिन तो एक दिन, काम करो काम करो, जब बदलने की जरूरत हो तो वो सोचेंगे, अपना दिमाग नहीं लगाना चाहिए उसमें।
जी।